Guys welcome back welcome back तो जैसे कि आज आपको टाइटल से पता चल ही गया होगा कि मैं क्या बात करने वाला हूँ आज। तो सबसे पहले यार मैं बताना चाहूँगा कि कल मैं कुछ वीडियोस देख रहा था। तो उन वीडियोस का टाइटल ये था कि Canada मत आना, Canada मत आना और Canada मत आना। तो मैंने काफ़ी रिसर्च करा टाइटल्स के ऊपर। तो मैंने बहुत सारी वीडियोस देखी यूट्यूब के अंदर। तो मुझे समझ नहीं आया कि यार लोग ऐसा क्यों कह रहे हैं, उसका रीज़न क्या है कि लोग ऐसा क्यों सोच रहे हैं कि Canada हमें नहीं आना चाहिए। और एक आधी वीडियो थी यार कि उसके अंदर मैंने देखा कि एक बंदा माइनस तीस के अंदर खड़ा है, स्नोमैन बना रहा है और लोगों को कह रहा है कि यार यहाँ मत आओ। <laughs> तो काफ़ी काफ़ी अजीब लगा था मुझे वीडियोस देख के कि यार मुझे एक बात समझ नहीं आती कि हम हमेशा नेगेटिविटी के ऊपर ही क्यों फोकस करते हैं, हम हमेशा पॉजिटिविटी के ऊपर फोकस क्यों नहीं करते लाइफ के अंदर। तो यही मैं आज जो मेरा वीडियो का टाइटल है, जैसे कि आपने पढ़ा कि don't come to Canada, तो मैं आज आपको बताऊंगा कि Canada आपको क्यों आना चाहिए। तो अगर मैं यार इसके अंदर किसी को भी ये नहीं कह रहा कि लोगों ने ऐसी वीडियो क्यों बनाई है कि don't come to canada, मगर मुझे लगा कि कुछ चीज़ें सही नहीं उसके अंदर, वीडियोस के अंदर। तो चलिए आप स्टार्ट करते हैं। पहले मैं बताता हूँ कि आपको Canada क्यों आना चाहिए। नंबर वन पे होता है आपका एजुकेशन यार। तो आपको ही पता है, ये मुझे ही पता है, ट्वेल्थ तक तो जो एजुकेशन है वो तो है सही। उसके बाद आपको पता है यार बी टेक कैसे होती है, बैचलर्स कैसे होती है, आपको रट्टा मरवाया जाता है यार, आपको कहा जाता है भाई ये करो वो करो, ठीक है। तो मतलब मैं ये नहीं कह रहा कि एजुकेशन ख़राब है, मगर यार जब तक आप लाइफ में प्रैक्टिकल नहीं सीखोगे तो लाइफ में आप, आप आगे कैसे बढ़ोगे। तो यही मैं कहना चाहता हूँ कि इसलिए लाइफ के अंदर आगे बढ़ना बहुत ज़रूरी है, प्रैक्टिकल सीखना बहुत ज़रूरी है अगर आपको एक अच्छी जॉब चाहिए या अपना एक अच्छा फ्यूचर बनाना चाहते हो। तो यही मैं हमेशा स्टूडेंट्स को रिकमेंड करता हूँ कि थोड़ा अपने घर से बाहर निकलिए, थोड़ा बाहर जाइए, थोड़ा बाहर जाके देखिए कि भाई एजुकेशन का सिस्टम कैसा है। आप प्रैक्टिकल करना सीखेंगे, आप बहुत कुछ करना सीखेंगे यार, आप ग्रुप के अंदर काम करना सीखेंगे। तो इससे आपका जो होगा एक मेंटली लेवल पे आपकी जो स्ट्रेंथ बढ़ेगी, आपकी स्ट्रेंथ बढ़ेगी कि भाई आपको कैसे काम करना है दुनिया के साथ मिलके। तो इसलिए ये बहुत ज़रूरी है कि आप लोग बाहर निकलिए, एक बार बाहर की एजुकेशन को एक बार पढ़ के देखिए कैसा आपको लगता है। तो एजुकेशन सिस्टम, अगर मैं खुद का एक्सपीरियंस बात करूँ, जब मैं यहाँ आया था पहले दिन मुझे कुछ आइडिया नहीं था कि मुझे यार प्रैक्टिकल कैसे करना है, तो मैं बिल्कुल ज़ीरो था। तब मुझे तब मुझे रियलाइज़ हुआ लाइफ के अंदर कि जो मैंने अभी तक एजुकेशन पढ़ी उसका तो कोई फ़ायदा नहीं था। उसका क्या फ़ायदा जो मुझे यही नहीं सिखा सके कि मुझे कंप्यूटर पे कोड कैसे टाइप करना है। तो ये कुछ चीज़ें हैं यार, मैं मैं कहता हूँ जो अच्छे कॉलेजेस हैं, ऐसा नहीं कि सभी कॉलेजेस ऐसे हैं बैक होम, जो बड़ी सिटीज़ हैं, बड़ी सिटीज़ के अंदर कुछ अच्छे कॉलेज हैं जहाँ पे आपको प्रैक्टिकल सिखाया जाता है, मगर 95% कॉलेजेस के अंदर आपको प्रैक्टिकल करना नहीं सिखाया जाता। हो सकता है कुछ लोग मेरी बात से डिसएग्री करें, मगर यार ये रियलिटी है जो मैंने अपनी लाइफ के अंदर फेस किया है कि जब मैं यहाँ आया मुझे कुछ करना नहीं आता था। तो आ, इसलिए मैं रिकमेंड करता हूँ स्टूडेंट्स को कि बाहर आइए, बाहर आके देखिए यार, बाहर आके आपको और अच्छी चीज़ें पता चलेंगी लाइफ के अंदर। दूसरी चीज़ें यार, कुछ लोग कहते हैं यार कि पैदल बहुत चलना पड़ता है। तो यार बात ऐसी कि अगर आपको पैदल चलना पड़ता है ना, तो फिर यार आप एक बात बताइए मुझे, आपको यार जब इंसान पैदा हुआ था ना आज से दस पंद्रह हज़ार साल पहले, ये बात कहते हुए मुझे हँसी आ रही थोड़ी सी, तो जब बंदा पैदा हुआ था तो तब भी बंदा पैदल ही चलता था। तो जब भी आप यार इंसान जब पैदा हुआ तो पैदल चलने के लिए पैदा हुआ है। अगर आपको यार कोई दिक्कत हो रही है तो आप गाड़ी वाड़ी ले लो बाहर आके यार, बाहर आके गाड़ी ले लो, यहाँ पे ऊबर ड्राइविंग कर लो, कुछ भी कर लो, तो बहुत कुछ कर सकते हो लाइफ के अंदर। सिर्फ तो मेरा कहने का मतलब ये है कि जब आप ये ऐसी वीडियो देखते हो ना तो उन लोगों से क्वेश्चन पूछिए या अपने आप से क्वेश्चन पूछिए कि यार अगर अगर ये कोई प्रॉब्लम है, अगर पैदल चलने में कोई प्रॉब्लम है लाइफ के अंदर, तो उसका सोल्यूशन क्या हो सकता है, उसका सोल्यूशन क्या लाइफ के अंदर। तो इसलिए उसका सोल्यूशन देखिए आप, हर चीज़ का एक सोल्यूशन होता है लाइफ के अंदर। मगर इस बात बेस पे नहीं आना कि यार यहाँ पैदल बहुत चलना पड़ता है, यहाँ पे आप नौकर नहीं रख सकते, यहाँ पे आपको सब काम खुद करना पड़ेगा। तो भाई पहले इंसान पहले भी काम खुद ही करता था, आज से चार या पाँच हज़ार पाँच या हज़ार साल पहले, तो आज भी खुद कर सकता है। तो मुझे इसके अंदर कोई प्रॉब्लम नहीं लगती कि अगर ये कोई प्रॉब्लम, अगर लोग इससे डरते हैं यार कि काम खुद करना पड़ेगा, तो यार काम तो करना चाहिए। जब खुद काम करोगे, मुझे काम नहीं करना आता था, मैं लेज़ी था, अब मैं यहाँ आके घोड़ा बन गया हूँ, सारा काम मैं खुद करता हूँ, बर्तन धोने या जो भी है यार, आपका पढ़ाई तो करनी पड़ती है हर दिन, मगर उसके अलावा और चीज़ें भी करनी पड़ती हैं, तो सारा काम आपको खुद करना पड़ता है। तो सिर्फ इस बात पे, इस बेस पे कि यहाँ के यार कि काम बहुत करना पड़ेगा, मेहनत बहुत करनी पड़ेगी, तो इसलिए अपने इस डिसीज़न को बदल लेना या अपने इस फैसले से, अपने फैसले को बदल लेना किसी दूसरे की वीडियो देख के, तो वो भी बिल्कुल सही नहीं है। तो इसलिए मैं हमेशा कहता हूँ कि आपको कि आप खुद का फैसला खुद से लेना सीखिए। अगर आपको लगता है कि यार ठीक है कि मैं बाहर सर्वाइव नहीं कर सकता, ये आपके ऊपर है, मगर इन वीडियोस के ऊपर डिसीज़न को अपने मत लीजिए, बहुत सारी चीज़ों को ध्यान रखिए लाइफ के अंदर। तो ये जो आपके मैं ये पॉइंट्स कवर करना चाहता था, फ़िलहाल एक और जो पॉइंट्स है वो है आपका हेल्थ सिस्टम। कई लोग कहते हैं यार हेल्थ सिस्टम तो है मगर ये महंगा बहुत है। तो मैं आपको बताता हूँ हेल्थ सिस्टम क्या होता है, यहाँ का कैसे काम करता है, रियलिटी बताऊँगा मैं आपको। जो आप टैक्स भरते हो उससे ही आपका हेल्थ सिस्टम कवर होता है। एक तो आपको मिलता है अपना जिस प्रोविंस के अंदर रहते हो उसका हेल्थ कार्ड, और एक होता है आपका जिस कंपनी में आप काम करते हो उसका भी आपको हेल्थ कार्ड मिलता है। तो सिर्फ इसलिए कि यार जो आपका वो होता है कि प्रोविंस का हेल्थ कार्ड होता है वो लगभग सारी चीज़ें कवर करता है, दो या तीन चीज़ों को छोड़ के। एक तो हो गया जी आपको आंखों का चश्मा हो गया, वो कवर नहीं करता हो। जो आपके आपको अगर अपना दांतों का कुछ इलाज करवाना है वो नहीं, वो कवर नहीं करता। तो ये कुछ चीज़ें हैं, वो चीज़ें कवर नहीं होती, बाकी सब कुछ कवर होता है। अरे भैया पाँच बार तो हॉस्पिटल में आ जा चुका हूँ, तीन बार एम्बुलेंस ले गई थी, दो बार खुद लंगड़े घोड़े की तरह चला चला था वहाँ पे, लंगड़ाते हुए मैं गया था हॉस्पिटल तक। तो सिर्फ और सब कुछ कवर था, मुझे सिर्फ पचास डॉलर भरने पड़े अपनी जेब से एम्बुलेंस बनाने के लिए अलग से, वो भी ज़्यादातर कवर था उसके अंदर। तो सिर्फ इसलिए यार, तो ये जो आप चीज़ें देख रहे हो, कई लोग कहते हैं हेल्थ केयर महंगा है यार जी, ये वो है। रियलिटी ये है कि यार चीज़ों का देखो, कोई भी आप टैक्स भरते हो उसका फ़ायदा भी होता है, नुकसान भी होता है। नुकसान ये हो सकता है कि कुछ चीज़ें आपको ना मिले, जैसे मैंने आपको बताया आँखों का या दांतों का हो गया जो भी, बाकी चीज़ें काफ़ी हद तक कवर होती हैं।
तो मैं तो अपना एक्सपीरियंस बता रहा हूँ आपको, हो सकता है किसी दूसरे बंदे का एक्सपीरियंस दूसरा हो, मैं मेरे एक्सपीरियंस के हिसाब से मुझे काफ़ी अच्छी फैसिलिटी मिली जब मुझे ज़रूरत थी किसी भी डॉक्टर की। तो ये एक चीज़ हो गई है। अब कई लोग कहते हैं कि यार कि यार जैसे मैंने आपको बताया टैक्सेस बहुत हाई हैं, घर बहुत हाई है। यार आप मुझे बात बताओ, टैक्सेस अगर बढ़ भर रहे हो आप तो उसका फ़ायदा भी तो हो रहा है। जैसे मैंने आपको एक फ़ायदा बताया, आपको इसका हॉस्पिटल के बता दिया। दूसरी बात है बच्चों की एजुकेशन होगी वो कवर करता है, बहुत चीज़ें कवर होती है। अगर आप फैमिली वाले बंदे हैं तो आपका एजुकेशन को एक पैसा नहीं भरना पड़ेगा आपको। कुछ चीज़ें होंगी भरनी पड़ेंगी, मगर ज़्यादातर को कवर होगा। तो अगर आपको इतनी सारी फैसिलिटीज़ मिल रही हैं यार, फिर भी आप कह रहे हो कि जी यहाँ आके जी वो है महंगा है वो है, यार टोरंटो है यार ये, ठीक है, वर्ल्ड की टॉप फाइव सिटीज़ के अंदर आता है। अब कुछ ना कुछ तो महंगा होगा। आप पीछे बैक होम होंगे, वहाँ पे भी आप टॉप सिटी चले जाइए, चंडीगढ़ या कुछ भी एनसीआर रीजन है, वो भी महंगा है। आजकल हर चीज़ महंगी है दोस्तों, वो ज़माना चला गया जब कुछ सस्ता हुआ करता था। आजकल हर चीज़ महंगी है, आपको हार्ड वर्क करना पड़ता है हर चीज़ के अंदर। तो सिर्फ इसलिए दोस्तों कि ये जो चीज़ें आप देखते हो वीडियोस, मैं नहीं कहता शायद वो लोग गलत हों, हो भी सकता हो गलत हो, हो सकता है मैं गलत हूँ, कोई भी गलत हो सकता है, मगर जो अपना डिसीज़न है एज ए स्टूडेंट, बड़ा ही ध्यान से आ, एक हिम्मत के साथ वो वाला डिसीज़न लीजिए और कभी भी डरिए मत कुछ भी काम करने से। अब एक वीडियो मैंने देखा, उसमें कुछ लोग कह रहे थे यार कि आ, यार लेज़ी बंदे हो तो यहाँ बताओ। यार देखो वो जो भी थे भाई सही सही जो भी तो होगा सही सलाह होगी। भाई मैं भी लेज़ी था, मैंने जैसे बताया यहाँ के घोड़ा बन गया मैं, ठीक है। अब लेज़ी यार, लेज़ी यार ऐसा नहीं होता। देखो जो पाँच साल पहले आप कुछ हो लाइफ के अंदर, पाँच साल बाद आप लाइफ के अंदर कुछ और होते हो। तो सिर्फ ये कह देना कि यार आ, आ, आप लेज़ी हो तो ना हो, हो सकता है पाँच साल बाद लेज़ी, पाँच साल पहले लेज़ी हो अब लेज़ी ना हो, तो यार कोई मतलब नहीं है। ये कोई इन चीज़ों का ना मुझे समझ नहीं आती कि हम इतनी नेगेटिविटी के अंदर क्यों जी रहे हैं लाइफ के अंदर, आ, हम पॉजिटिव क्यों नहीं होते। तो ये चीज़ें मुझे समझ नहीं आती, इसलिए मैंने सोचा यार एक वीडियो आपके साथ बनाऊँ आज, मैं थोड़ा शेयर से करूँ ये चीज़ें कि जो चीज़ें मुझे लगती हैं। और यार ये पैदल नहीं चल पाना जी, टैक्सेस आई हैं जी, अब आप खुद डिसाइड कीजिए कि आपको क्या सही लगता है। बाकी मैं तो आपको यही बताने बैठूंगा कि देखो थोड़ा बाहर निकलो, जिस मुल्क के अंदर भी अभी आप हो, बाहर निकलो, थोड़ा देखो यार दुनिया के अंदर क्या चल रहा है। और बाहर निकलोगे क्योंकि एक एक लाइफ है यार, ठीक है। मैं चाहता हूँ आप, आप रिस्क भी लो उस लाइफ के अंदर। अगर आप वहीं बैठे रहोगे और अगर आप लाइफ के अंदर रिस्क नहीं लोगे, आप सोचोगे यार मुझे सब कुछ मिलता रहे। देखो यार एक भेड़ भी जी जाती है पंद्रह बीस साल, उसको आप खाना डालते रहो, भेड़ जीती रहेगी, ठीक है। ऐसे इंसान की लाइफ है। अगर आपको कंफर्टेबल लाइफ जीनी है तो आप जीते रहो कंफर्टेबल लाइफ, तो मगर उस कंफर्टेबल लाइफ का फ़ायदा क्या है? रिस्क लो लाइफ के अंदर यार, दिलेरी दिखाओ, शेर का जिगरा रखो, बाहर जाओ, एक्सप्लोर करो वर्ल्ड को। और पढ़ाई सब कुछ नहीं है यार। अब जैसे कि आप बैक होम देखते हो यार, बैक होम आपको बताया जाता है कि यार कि ना आप, मैं कैसे समझाऊँ कि चीज़ की, आम, कि हाँ भाई आप क्या कर रहे हो, कई लोग पूछते हैं जी आप क्या कर रहे हो, तो भाई आधा प्रेशर तो यही डाल देते हैं लोग कि आप क्या कर रहे हो। भाई कुछ बंदों को सक्सेस मिलती है पंद्रह साल की एज में, कुछ बंदों को सक्सेस मिलती है तीस साल की एज में, कुछ बंदों को सक्सेस मिलती है जी सत्तर साल की एज में। तो हर बंदे का जो सक्सेस का पीरियड है ना, अपना अपना है। तो सिर्फ कुछ लोग जब ये लोग डिसाइड कर करने लग जाते हैं ना सोसाइटी के कि यार आपका लड़का जी क्या कर रहा है जी, आप वो क्या कर रहे हो जी, ये क्या हो रहा है जी, यार मुझे समझ नहीं आती। जब मैं भी जाता हूँ बैक होम मुझे भी एक क्वेश्चन मिलते हैं, ठीक है। तो यार बात यह है कि हर बंदे का, हर बंदे की जर्नी अलग है, हर बंदे का सोचने का तरीका अलग है, हर बंदे का काम करने का तरीका अलग है, ठीक है। तो सिर्फ इसलिए या कुछ लोग जब ये क्वेश्चन उठाते हैं तो उनको सोचना चाहिए जी आप इतने बड़े समझदार लोग हो कि आप कैसे ऐसे क्वेश्चन पूछ रहे हो। इससे बच्चों के ऊपर प्रेशर पड़ता है, इससे स्टूडेंट के ऊपर प्रेशर पड़ता है। यहाँ पे आप आओ बाहर, तो बाहर जब आप आओगे यहाँ पे आपको ये स्ट्रेस नहीं देखने को मिलेगा। आप जो करना चाहते हो, आपको गिटार भी जाना है जी गिटार बजा लो, इलेक्ट्रिशियन बनना है इलेक्ट्रिशियन बन लो, कंप्यूटर साइंटिस्ट बनना है कंप्यूटर साइंटिस्ट बन लो, आपको जो करना है ना आप कर सकते हो। तो यही मैं चीज़ समझाने की कोशिश कर रहा हूँ यहाँ पे कि यहाँ पे आप अपनी लाइफ को एक लिमिटेड मत रखो एक चीज़ तक, और यहाँ पे आपको सब कुछ मिलेगा जो आप चाहते हो ना, जो आप करना चाहते हो लाइफ में। महंगी है यार कंट्री, मैं मानता हूँ, मैं मना नहीं करूँगा। आप घर नहीं अफोर्ड कर सकते जी आजकल के टाइम में, मैं नहीं करूँ, मैं तो पता नहीं कब कर पाऊँगा, ठीक है। अकेला बंदा तो वैसे कुछ नहीं कर सकता, कोई चीज़ नहीं कर सकते आप अफोर्ड लाइफ के अंदर। यहाँ पे महंगी बहुत सिटी है, मगर सब कुछ पॉसिबल है लाइफ के अंदर अगर आप अपनी जी जान लगा दो, ठीक है। तो इन वीडियोस को आप देखिए दोस्तों, कनाडा मत आने की वीडियो, मैं आपको यही कहूँगा कि थोड़ा सा अपना ब्रेन यूज़ कीजिए एज ए स्टूडेंट। अगर आप आ रहे हो, देख रहे हो वीडियो, और कोई भी देख रहा है, अपना थोड़ा हिम्मत दिखाइए, विश्वास रखिए जी अपने ऊपर कि सब कुछ सही होगा। और कनाडा के अंदर सिर्फ टोरंटो नहीं है दोस्तों, अगर आपकी फील्ड कोई दूसरी है, कंप्यूटर आईटी या दूसरी चीज़ों से अलग है फील्ड है, तो आप दूसरी सिटीज़ भी जा सकते हैं, वहाँ पे आप चीज़ों को एक्सप्लोर कर सकते हो, बहुत कुछ कर सकते हो लाइफ में दोस्तों। बस हिम्मत ना हारो, दिलेरी दिलेरी रखो अपने मन में, शेर का जिगरा रखो, कोशिश करते रहो और कभी ना कभी सक्सेस मिलेगी। आज नहीं मिलेगी, कभी ना कभी मिलेगी। जो बच्चा आइलेट्स नहीं कर पा रहा, जिस बच्चे का वीज़ा नहीं लग रहा, मैं कह रहा हूँ सबका वीज़ा लगेगा। थोड़ी सी हिम्मत रखो, हर बंदे का टाइम होता है, हर बंदे की तकदीर होती है, विश्वास रखो उस चीज़ पे। और ऐसी वीडियोस देखो जो आप अभी आप देख रहे हो, वो देखते रहो वीडियोस, मैं मना नहीं करूँगा, मगर इन वीडियोस को दिल पे मत ले जाना कि don't come to Canada if if if. अब एक चीज़ और मैं बताना भूल गया, सॉरी, वीडियोस लंबा होता जा रहा है, मगर मैं फिर भी बताऊँगा आपको। कई लोग कहते हैं जी इंग्लिश आनी चाहिए। यार इंग्लिश अब बता बात आओ यार कि जब आप इन पंजाब, हरियाणा कहीं से भी हो, आप जी ये आपकी इंग्लिश तो स्ट्रॉन्ग होगी नहीं। मिडिल क्लास बच्चों की स्ट्रॉन्ग नहीं होती इंग्लिश। अगर आप हो जी चंडीगढ़ से एनसीआर से, हो सकता है आपकी इंग्लिश स्ट्रॉन्ग हो थोड़ी सी, पर बाकी आम बच्चों की इंग्लिश स्ट्रॉन्ग नहीं होती, इसलिए हम आइलेट्स नहीं क्लियर कर पाते। अब मैं आपको कभी बताऊंगा कि मेरी आइलेट्स की जर्नी कैसी थी, वो काफ़ी स्ट्रगल से भरी हुई थी। भाई मैं भी आपकी तरह था, बैक बेंचर हूँ मैं, हमेशा से बैक बेंचर रहा हूँ, रोज़ फेल होता हूँ लाइफ के अंदर। मगर सिर्फ इस चीज़ के ऊपर ये डिसाइड कर लेना कि यार आपकी इंग्लिश अच्छी नहीं है, आप नहीं आ सकते। मैं हमेशा यही कहता हूँ अपनी वीडियोस में स्टूडेंट्स को कि यार कि विश्वास रखो अपने ऊपर और आपकी जो होगी ना इंग्लिश आपकी ठीक हो जाएगी। मतलब आपको एक विश्वास रखना है कि जो आपकी इंग्लिश है भाई कि आज ठीक नहीं होगी, टाइम लगता है उसमें, पाँच, दो या तीन साल, चार साल, पाँच साल। मतलब अपनी इंग्लिश ऐसी कर लो कि कम से कम अपने आप को मतलब कि लोगों से बात कर पाओ, अपने आप को एक्सप्लेन कर पाओ। इंग्लिश का परफेक्ट होना ज़रूरी नहीं है। मैंने बहुत सारे बंदे देखे हैं यार जिनके पास या बीस बीस तीस तीस घर हैं, वो इंग्लिश का एक वर्ड नहीं बोल पाते, ठीक है, मिलियनेयर हूँ बंदे। तो इसलिए इन चीज़ों को डिसाइड, इस चीज़ों को मत वो लेना कि यार कि आ, तुम्हें इंग्लिश नहीं आती, तुम नहीं बोल पाओगे, तुम कुछ नहीं कर पाओगे, ऐसा नहीं है। पॉजिटिव लो चीज़ों को, लाइफ में सब सही होगा, इंग्लिश भी ठीक हो जाएगी। जिस दिन मैं एयरपोर्ट पे आया था यहाँ पे, मुझे नहीं पता था जी इंग्लिश कैसे बोलनी है, मुझे एक वर्ड नहीं पता था इंग्लिश का, मगर आज मैं बोल पाता हूँ थोड़ी सी, ठीक है। हाँ मेरा एक्सेंट गोरो जैसा नहीं हो पाएगा, मुझे पता है इस चीज़ का, कभी नहीं हो पाएगा, जब तक मैं जीऊँगा कभी नहीं हो पाएगा, मुझे इस चीज़ का आइडिया है। बट ठीक है, मैं इंग्लिश बोल पा रहा हूँ, इनकी लैंग्वेज बोल पा रहा हूँ, यही मैटर करता है यार। तो अपने ऊपर इतना प्रेशर मत डालना कि इंग्लिश नहीं आती जी मुझे, मैं बाहर नहीं आ सकता। तो यार ये तो अब मैं खुद ही <laughs> बोल बोल के थक गया हूँ। ये अब आपके ऊपर है कि आपको क्या लगता है, ठीक है। मेरा काम था यहाँ आपको आपको गाइड करना, मेरा काम था यहाँ पे आपको बताना कि अगर आप ऐसी वीडियो देखते हो जी देखो, मगर इन चीज़ों का, नेगेटिव चीज़ों का कोई फ़ायदा नहीं है। नेगेटिव चीज़ें देखो तो उनका सोल्यूशन भी निकालने की कोशिश करो कि अगर ये बंदा नेगेटिव कह रहा है जी, क्यों कह रहा है नेगेटिव, इसका सोल्यूशन क्या है। तो यही यार आज के लिए, होपफुली आज का वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। और मैं भी यहाँ थोड़ा रनिंग करने के लिए आया था सुबह सुबह का, बता बता चुका हूँ एक दो वीडियो में पहले कि सुबह कोशिश करता हूँ एक आधा चक्कर लगा लूँ जी, जिम वगैरह बंद है सब कुछ। तो चलिए दोस्तों आज के लिए होपफुली आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। और अगर मैंने किसी को ऑफेंड किया हो यार, I am sorry, मैं किसी को ऑफेंड नहीं करना चाहता दिल से। मैं मैं ये चाहता हूँ कि यार सब लोग पॉजिटिव, सब लोग प्रोग्रेस करें लाइफ में, मेरे से भी ऊपर जाएँ, मेरे से भी आगे जाएँ। जो स्टूडेंट्स देख रहे हैं आ, उनके लिए सब पॉजिटिव हो लाइफ के अंदर, मैं तो यही कहता हूँ सबके लिए। तो okay guys, thank you so much, और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। Bye, take care.